Hey guys, this is Rakib, welcome back to another video. तो दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Facebook Profile Picture को कैसे लॉक किया जाता है या गार्ड लगाया जाता है, क्योंकि फेसबुक में हमें बहुत सारे प्रोफाइल ऐसे देखने को मिलता है जिसमें लॉक लगा हुआ होता है और उस प्रोफाइल में सिर्फ पिक्चर को देख सकते हैं, डाउनलोड या स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते हैं। सो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Facebook Profile Picture को कैसे लॉक किया जाता है या गार्ड लगाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको फेसबुक में लॉगिन होना होगा। तो मैंने पहले से ही इसमें लॉगिन करके रखा है और लॉगिन होने के बाद आपको इस थ्री डॉट में क्लिक करना है। तो मैं यहाँ से इस थ्री डॉट में क्लिक करता हूँ और यहाँ क्लिक करने के बाद आपका प्रोफाइल आ जाएगा। तो आपको सिंपली इस प्रोफाइल में क्लिक करना है। तो जैसे ही इसमें क्लिक करेंगे तो आपका प्रोफाइल पिक्चर यहाँ शो हो जाएगा। तो सिंपली आपको इस प्रोफाइल पिक्चर में लॉन्ग प्रेस करना है, यानी दो तीन सेकेंड प्रेस करके रखना है प्रोफाइल पिक्चर के ऊपर। उसके बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा turn on profile picture guard, इसमें क्लिक करना है। जैसे ही इसमें क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट का बटन आ जाएगा, तो आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सेव में क्लिक करना होगा। देखिए, anyone can see your profile picture, the guard helps keep your current profile picture protected. यानी अगर आप इसमें सेव करेंगे तो यहाँ प्रोफाइल पिक्चर लॉक हो गया है। ये प्रोफाइल पिक्चर देख सकते हैं लेकिन इसे सेव या शेयर नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी Facebook Profile Picture को लॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको वीडियोस पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके।